हेलो फ्रेंड्स तो welcome to my channel Monika's food blog. तो जैसा कि आप देख रहे हो तो आज मैं रेसिपी लेके आई हूँ ब्रोकली की स्टर फ्राई। तो ब्रोकली को बनाने के लिए देखिए, मैंने ऐसे ब्रोकली को ऐसे पीसेस में कट कर लिया है, उसको अच्छे से वॉश कर लिया है। जो ब्रोकली के नीचे का जो होता है ना, उसको भी मैंने ऐसे छोटे पीसेस में कट कर लिया है, क्योंकि हमें कुछ भी वेस्ट नहीं करना है because broccoli is very healthy ये हमारे लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। तो फिर चलिए इसको देखते हैं कैसे बनाते हैं। तो सबसे पहले मैंने पैन ले लिया है और मैं इसको सरसों के तेल में बनाऊँगी because सरसों के तेल में बनाने से सब्ज़ी होती है, बहुत ही टेस्टी बनती है। तो मैंने उसका ऑयल डाल दिया है। तो ऑयल को अच्छे से हम पैन को मिक्स कर लेंगे। तो और ऑयल के गर्म होने के बाद से हम इसमें जीरा डाल देंगे। अब हम इसमें प्याज को डाल देंगे। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ध्यान रहे हमें जो प्याज है ना, प्याज को हमें बहुत लाल नहीं करना है because जो प्याज है वो ब्रोकली के साथ भी फ्राई होगा। तो अब इसमें हम हरी मिर्च को डाल देंगे और एक तेज़ पत्ता को मैंने ऐसे तोड़ के डाल दिया है। और ये जो ब्रोकली है ना, वो बहुत ही झटपट बनने वाली सब्ज़ी है। तो अब हम इसमें हींग को डाल देंगे। तो हींग को ज़रूर डालना चाहिए सब्ज़ी में because हींग के डालने से क्या होता है ना, जो सब्ज़ी होती है बहुत ही ईज़िली डाइजेस्ट हो जाती है। तो हमें इतना ही फ्राई करना है। और अब हम इसमें कुटे हुए लहसुन को डाल देंगे। ये आठ से दस लहसुन की कलियाँ हैं जिसको मैंने छील के कूट लिया था। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब हम इसमें ब्रोकली को डाल देंगे। इसको मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है। तो इसे जो हम बहुत ही कम मसालों से बनाएँगे, हम इसमें मसाले ज़्यादा यूज़ नहीं करना है because ये हमें स्टर फ्राई हम इसे भुजिया बना रहे हैं सब्ज़ी को। तो अब हम इसमें नमक को डाल देंगे, हल्दी को डाल देंगे, कश्मीरी चिल्ली पाउडर को डाल देंगे और गरम मसाला को डाल देंगे। तो इसमें हमें बस इतने ही मसालों को यूज़ करना है। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो जो ब्रोकली होती है ना, ये हमारे लिए बहुत ही हेल्दी होती है, हमारे बोन्स के लिए भी बहुत ही फ़ायदेमंद होती है। तो इसको अब हम थोड़ी देर के लिए ढक देंगे, फाइव मिनट के लिए ढकेंगे। तो देखिए फाइव मिनट हो गया है, मिक्स करेंगे।
तो इसे हम ऐसे ही ओपन करके पाँच से दस मिनट तक फ्राई करेंगे। थोड़ा सा चाहो तो आप इसमें पानी डाल सकते हो इसको थोड़ा सॉफ्ट करने के लिए। तो मैंने थोड़ा सा पानी डाला है। तो देखिए ऐसे ही मैंने फ्राई कर लिया है। ब्रोकली जो है ना वो अब फ्राई हो गया है। तो ये देखिए, broccoli is ready to eat. चलिए इसकी सर्विंग कर लेते हैं। तो मेरी अगर ये रेसिपी आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक और शेयर करें। और अगर आप मेरे चैनल में नए हों तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो ये देखिए ब्रोकली हमारी बहुत ही डिलीशियस और टेस्टी लग रही है। तो इसको आप चावल, पराठे, रोटी के साथ खाएं और एंजॉय करिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ। बाय।